हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। मैं अंजलि आज आपके लिए बना कर लेकर आई हूँ weikfield butter scotch icecream. आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा क्रीमी है ना, बहुत क्रीमी, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी icecream बनके तैयार होगी, वो भी सिर्फ दस मिनट के अंदर। सिर्फ दस मिनट में आप बहुत टेस्टी सी icecream बिना किसी चीज़ के आप बना सकते हैं। बस सिर्फ एक पैकेट वीकफील्ड आप मंगा लीजिए, इतनी ही क्रीमी, इतनी टेस्टी icecream आपके घर में बन के रेडी होगी, जैसा लगेगा कि आपने इसे बाज़ार से लाया है, उससे भी ज़्यादा टेस्टी। तो चलिए देखते हैं वीडियो कैसी रेसिपी मैंने बनाई है, और अच्छी लगे तो आप मेरे चैनल को लाइक कर लें, शेयर कर लें, सब्सक्राइब कर लें। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने बटर स्कॉच फ्लेवर की वीकफील्ड की पैकेट ले ली है प्रीमिक्स की। आप देख सकते हैं इसमें मेथड भी लिखा हुआ रहता है और पीछे में किन किन इंग्रेडिएंट्स को यूज़ किया गया सब लिखा हुआ रहता है। साथ में आप किस तरह से बना सकते हैं वो भी लिखा हुआ रहता है और कितने फ्लेवर के आती है सब कुछ इसी पैकेट में लिखा हुआ रहता है। यह पैकेट में हम सिर्फ दूध यूज़ करते हैं, बाकी सभी चीज़ें इस पाउडर में मिक्स होती है, चीनी भी हमें कुछ नहीं लेना, सिर्फ दूध लेना घर से। तो देखिए मैंने यहाँ पे हाफ लीटर दूध लिया है, जिसमें मैंने लगभग हाफ कप दूध एक बाउल में निकाल लिया है। ये नॉर्मल दूध है, बिल्कुल भी गर्म नहीं है, ऐसा दूध हमें लेना है जो गर्म ना हो। अब ये जो पाउडर है देखिए मैंने खोल लिया है पैकेट को और सारा पाउडर इस दूध में हम डाल देंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, एक बार जब आप दूध बनाते हैं आधे लीटर दूध से icecream, तो इसमें सारी पैकेट लग जाती है पाउडर की, एक पैकेट में हाफ लीटर दूध। तो इस तरह से देखिए अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे। अब ऐसा हम इसलिए करें ना अलग से क्योंकि लम्स नहीं आए, इसे बहुत आसानी से ये मिक्स हो जाता है। और जब हम icecream बनाएंगे ना दूध में इसे मिक्स करेंगे तो बिल्कुल भी लम्स नहीं आएंगे। इस तरह से अच्छे से इसे हम मिक्स कर लेंगे। आप देखिए कितना प्यारा कलर आया ना, एकदम से butter scotch icecream का यही कलर होता है। अब देखिए हम गैस के पास आ गए हैं और जो हमारा दूध था ना, तो वह दूध मैंने उबालने के लिए गैस में रख दिया था। दूध में उबाल आते ही हम गैस की फ्लेम को कम कर देंगे और थोड़ा-थोड़ा करके या weikfield की जो हमने मिक्स पाउडर लिया ना, ये थोड़ा-थोड़ा करके हम इसमें डालेंगे। ये देखिए, और चलाते भी जाएंगे, बिल्कुल लम्स नहीं आएंगे, बहुत अच्छी से यह परफेक्ट सीज की रेडी होगा। ये देखिए सभी को अच्छे से निकाल लेंगे और इस तरह से जब तक यह सीजना चालू करेगा, ये देखिए इसे हम चलाते रहेंगे वरना यह तह में लग जाएगा। इस तरह से हम चलाते जाएंगे अब बीच-बीच में, और इसे लगभग चार मिनट के लिए हम इस तरह से खोलने देंगे, सीजने देंगे। देखिए मीडियम फ्लेम में रख के इसे मैं जा रही हूँ, इस तरह से सीजने रखने देंगे हम। चार मिनट हो गए हैं, मैंने गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है। अब हम लेंगे यहाँ पे देखिए हाफ कप मैंने यहाँ पे व्हिपिंग क्रीम ली है और इस क्रीम को हम व्हिप्ड करेंगे। देखिए अच्छे से व्हिप कर लेंगे, जैसे हम केक बनाते हैं ना, क्रीम को व्हिप्ड करते हैं, बस वही फॉर्मूला है। इसी तरह से हमें करना है, इसे हमें हल्का कर लेना है इस तरह से चलाते हुए।
ये देखिए हमारी क्रीम व्हिप्ड हो गई है। देखिए स्ट्रिप्स निकलने लगे ना, तो इसी तरह हमें करना था इसे। अब हम डालेंगे इसमें ये जो हमने रेडी करके रखा था ना बटर स्कॉच का, लेकिन इसे ठंडा होने के बाद ही डालिएगा, गर्म में बिल्कुल भी मत डालिएगा। पहले इसे आप ठंडा कर लें, उसके बाद क्रीम में डालिएगा। तो इस तरह से हम डाल के इसके बाद अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे, क्योंकि इसे हम फिर से व्हिप्ड करना है ना, तो एक बार इस तरह से हम मिला लेंगे। तो ये देखिए हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया ना। अब इसे हम व्हिप्ड कर लेंगे और जितना व्हिप्ड करेंगे ना उतनी हमारी icecream क्रीमी बनेगी, हल्की होगी, फ्लफ़ी होगी, बहुत क्रीमी सॉफ्ट icecream बनके तैयार हो जाएगी। ये देखिए हमने व्हिप्ड कर लिया है। अब हम एक डब्बा लेंगे, कोई भी कंटेनर लेंगे, आपके पास जो भी लंच बॉक्स का हो, icecream कंटेनर हो, उसमें आप डाल दें इसे। तो देखिए हमने डाल दिया है। अब हम क्या करेंगे ना, थोड़े से ड्राई फ्रूट्स ऊपर से, जैसे काजू मैंने लिया हुआ है, मैं ऊपर से डाल दूँगी और इसे हम इसके ढक्कन को लगा देंगे। अब इसे हम फ्रीजर में रख देंगे छः से आठ घंटे के लिए, या आप ओवरनाइट भी रख दें। जब छः से आठ घंटे हो जाएंगे तो इसे हम फ्रीज से इस तरह से निकाल लेंगे। और आप देखिए हमारी icecream कितनी अच्छी बनी है ना, एकदम से सॉफ्ट, बहुत ही सॉफ्ट फ्लफी बनी है, क्रीमी बनी है। तो बस देखिए हमने क्या यूज़ किया, सिर्फ घर की हमने दूध यूज़ किया है और एक weikfield की पैकेट हमने भी देखिए आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा क्रीमी icecream बनके तैयार हो चुकी है। ये देखिए आपके पास व्हिपिंग क्रीम ना हो ना तो आप व्हिपिंग क्रीम यूज़ ना करें, आप सिर्फ इसे दूध में मिक्स करके जो हमने मैंने बताया वैसे आप बना लें और एक मिक्सर ग्राइंडर जार में इसे डाल के एक बार चला लें। इस तरह से भी icecream बनके रेडी हो जाती है। तो इस तरह से देखिए हमारी icecream बनके तैयार है।